हेलो फ्रेंड्स, 17 मार्च के current affairs के क्विज हम आज करने वाले हैं। क्वेश्चन यहाँ पे, किस कंपनी ने भारतीय क्रिकेटर रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? Glenmark pharma, Tata consultancy services, TCS जिसको बोलते हैं, एससीएल फिर एससीएल या फिर जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी। तो चलिए देखेंगे इसका आंसर। इसका आंसर है ग्लेनमार्क फार्मा। तो चलिए स्टार्ट करें आज की क्लास। क्वेश्चन यहाँ पे, वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड ने हाल ही में टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया है? Who has appointed the new captains of the test team recently by the West Indies Cricket Board? Kraigg Brathwaite, Andre Russell, Kieron Pollard Pollard या फिर जेसन होल्डर। चलिए इसका आंसर दीजिए। वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड ने हाल ही में किस टीम का नया कप्तान, किसे टीम का नया कप्तान नियुक्त किया? दोस्तों आपसे निवेदन है, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप चैनल में इस वीडियो में पहली बार आए हैं तो आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, who has appointed the new captain of the test team recently by the West Indies Cricket Board? चलिए इसका आंसर है क्रैग ब्रेथवेट। क्रैग ब्रेथवेट ब्रेथवेट को टेस्ट टीम का नया कप्तान नियुक्त किया गया है। वह मौजूदा कप्तान जैसन होल्डर की जगह लेंगे। चलिए यहाँ पे काम की चीज क्या मिल गई कि अभी हाल ही में जैसन होल्डर रिसेंट में टीम के कप्तान है। ब्रेथवेट श्रीलंका के खिलाफ आगामी टेस्ट सीरीज में कप्तानी संभालेंगे। ब्रेथवेट ने पहले भी होल्डर की गैर मौजूदगी में सात टेस्ट मैचों में टीम का नेतृत्व किया है, जिसमें हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ मिली दो जीरो की जीत भी शामिल है। पाकिस्तान की मीडिया नियामक एजेंसी ने निम्न में से किस चीनी ऐप को फिर से प्रतिबंधित कर दिया है? Which of the following Chinese app has been banned by the Pakistan's Media Regulatory Agency? Option आपका स्नैक वीडियोस, MGTV, टिकटॉक या फिर लकी लाइव। चलिए इसका आंसर दीजिए। पाकिस्तान की मीडिया नियामक एजेंसी ने निम्न में से किस चीनी ऐप को फिर से प्रतिबंधित कर दिया? चलिए इसका आंसर है टिकटॉक। टिकटॉक ऐप को फिर से बैन कर दिया। फिर से बैन कर दिया से क्या मतलब है यहाँ पे लगभग करीब छह महीने पहले भी पाकिस्तान नियामक एजेंसी, जो कि जैसे हमारे यहाँ पे टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी है, जो कि देखा करती है कि क्या हमारे यहाँ पे जो मीडिया का जो कंट्रोल चल रहा है वो सारी चीज़ देखती है, वैसे ही पाकिस्तान में भी नियामक एजेंसी है जिसने टिकटॉक को फिर से प्रतिबंध कर दिया। इसके पहले छः महीने पहले किया गया था, क्योंकि उससे शिक, उसमें शिकायत मिली थी कि सोशल मीडिया ऐप पर कथित अनैतिक एवं अश्लील सामग्री है। ये शिकायत यहाँ पे मिली थी। पाकिस्तान में टिकटॉक टिकटॉक जो है सबसे ज़्यादा डाउनलोड किए जाने वाले मोबाइल ऐप में से एक है।
विश्व प्रसिद्ध आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारीज की किस मुख्य प्रशासक का हाल ही में निधन हो गया है? Which chief administrator of the world famous spiritual organization Brahma Kumaris pass away recently? Option आपका दादी हृदय मोहिनी, दादी जानकी, दादी रतन मोहिनी या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे दीदी भी बोला जाता है और दादी भी बोला जाता है। तो यहाँ पे बात करी जा रही है कि विश्व प्रसिद्ध संगठन है ब्रह्म कुमारी, आध्यात्मिक संगठन है जो कि जिसकी मुख्य प्रशासक या फिर बोल सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटर जो है, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, वो कौन है? चलिए इसका आंसर है दादी हृदय मोहिनी। विश्व प्रसिद्ध आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी की कुमारी की मुख्य प्रशासक दादी हृदय मोहिनी का 11 मार्च 2021 को मुंबई के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। वे लगभग तिरानवे साल की थी। महिलाओं द्वारा संचालित दुनिया के सबसे बड़े आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी प्रमुख राजयोगिनी दादी जानकी के बीते 4 मार्च में निधन हो जाने के बाद हृदय मोहिनी को संगठन के मुख्य प्रशासिका के रूप में नियुक्त किया गया था। अभी जिनका हाल ही में तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया अमेरिका सॉरी मुंबई के एक निजी हॉस्पिटल में 11 मार्च 2021 को। हाल ही में किस देश ने खराब मिलावटी सामान बेचने और फर्जी ऑफर देने को लेकर एक सौ चौरासी चीनी वेबसाइटों को बंद कर दिया? Recently, which country has closed 184 Chinese website for the selling bad, adulterated goods and making fake offers? Option है आपके पास नेपाल, पाकिस्तान, रूस या फिर सऊदी अरब। चलिए इसका आंसर दीजिए। दोस्तों फिर से आपसे मेरा निवेदन है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। आंसर भी जरूर देते चलिए। चलिए इसका आंसर है सऊदी अरब। सऊदी अरब जैसी कंट्री ने, सऊदी अरब ने इस बार फिर से खराब मिलावटी सामान बेचने और फर्जी ऑफर देने वाली लगभग एक सौ चौरासी चीनों, चीनी वेबसाइट्स को बैन कर दिया है। हर जगह पे चीन को बैन करा जा रहा है। अभी पाकिस्तान में भी रिसेंटली हम देखा गया, हमारे भारत में तो वैसे ही हम बैन कर चुके हैं बहुत सी चीज़ों को उसकी। तो गल्फ न्यूज़, गल्फ न्यूज़ की रिपोर्ट के अनुसार ये वेबसाइट है सऊदी अरब के बाजार को निशाना बना रही थी। सऊदी अरब के मंत्रालय ने इन सभी साइटों को ब्लॉक कर दिया है। रिपोर्ट में कहा गया कि इन वेबसाइटों पर ग्राहक सेवा के साथ साथ स्टोर का पता और संपर्क नंबर दर्ज नहीं थे। कहने का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर टोटल कुल मिला के फर्जी तरीके से सामान बेचना और उनको, उनके पैसों को लूटने का यहाँ पे पूरी तरह से व्यवस्था करी गई थी। इसलिए स्टोर का पूरी तरह से पता भी नहीं बताते थे ये, और ना ही किसी प्रकार का कॉन्टैक्ट नंबर उसमें दर्ज हुआ करता था।
टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाना दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज निम्न में से अब कौन बन गए? Who has become the first batsman of Afghanistan to score the double century in Test cricket? Rahmat Shah, Hashmatullah Shahid, Rashid Khan या फिर Mohammad Nabi. Who has been the first batsman of Afghanistan to score a double century in Test cricket? चलिए इसका आंसर है हशमतुल्लाह शाहिद। हशमतुल्लाह शाहिद टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज बन गए। उन्होंने शेख जायद स्टेडियम में जिम्बाब्वे के खिलाफ खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच में दूसरे दिन ही ये उपलब्धि हासिल कर ली। शाहिद ने शाहिदी ने 443 गेंदों पर 21 चौकों और एक छक्के की मदद से 200 रन की नाबाद पारी खेली। निम्न में से किस अफ्रीकी देश के प्रधानमंत्री हामिद बा, बाकायोको का बाकायोको का कैंसर के कारण छप्पन वर्ष की उम्र में निधन हो गया? Prime Minister of the which African country Hamed Bakayoko has passed away at the age of 56 due to the cancer? Ghana, Kenya, Ivory Coast या फिर माली। चलिए इसका आंसर है आइवरी कोस्ट। आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री हामिद बाकायोको का कैंसर के कारण छप्पन वर्ष की उम्र में निधन हो गया। कब हुआ है? 10 मार्च 2021 को हुआ है। सरकार के अनुसार प्रधानमंत्री हामिद बाकायोको को कैंसर के नाम की बीमारी थी, जिसका इलाज जर्मनी में उनका चल भी रहा था। हमारे देश के युवाओं के लिए एक मॉडल, महान उदारता और अनुकरणीय निष्ठा वाले इंसान थे। ये किसने बोला था? सरकार की तरफ से यह बयान जारी किया गया था कि ये प्रधानमंत्री जो थे, जिनका अभी निधन हुआ है, ये युवाओं के एक रोल मॉडल थे, उदार थे और अच्छा काम करने वाले एक निष्ठावान व्यक्ति थे। चुनाव आयोग ने किस राज्य में विधानसभा चुनाव से पहले राज्य के पुलिस महानिदेशक वीरेंद्र को तत्काल प्रभाव से हटाने का आदेश दे दिया? The Election Commission has ordered the removal of Virendra, the Director General of the Police of the state, with immediate effect before the assembly election in the which state? Uttar Pradesh, Kerala, Assam या फिर पश्चिम बंगाल। चलिए ये इसका आंसर आपको पता ही होना चाहिए अभी हाल ही में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल में भी होने वाले हैं और केरल में भी होने वाले हैं, तो यहाँ पे दो कंफ्यूजन वाले हैं। तो चलिए इसका वाकई में आंसर क्या रहेगा? पश्चिम बंगाल ही होने वाला है। चुनाव आयोग ने 9 मार्च 2021 को पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले राज्य के मुख्य पुलिस महानिदेशक वीरेंद्र को तत्काल प्रभाव से हटाने का आदेश दे दिया। उनके स्थान पर पी नीरजयन सॉरी नीरजयनन की नियुक्ति की गई है। पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में मतदान की शुरुआत 27 मार्च को होगी और चुनाव 29 अप्रैल को संपन्न होंगे।
महिला क्रिकेटर, महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में लगभग दस हजार रन पूरे करने वाली दुनिया की दूसरी और भारत की पहली महिला क्रिकेटर निम्न में से कौन बन गई है? Which of the following has become the second women and the first women cricketer in India to complete ten thousand run in the women's international cricket? Mithali Raj, Smriti Mandhana, Radha Yadav या फिर पूनम यादव। चलिए इसका आंसर है मिताली राज। मिताली राज दस हजार रन बनाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। मिताली राज अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार पूरे रन करने वाली दुनिया की दूसरी और भारत की पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। मिताली राज वनडे इंटरनेशनल में सात हजार रन बनाने, बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनने में सिर्फ छत्तीस रन ही दूर है। मिताली राज इसके अलावा दो हजार तीन सौ चौंसठ रन सैंतीस दशमलव बावन के औसत से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में भी इन्होंने बनाए हैं। दोस्तों ये तो हमने देख लिया सत्रह मार्च के current affairs के क्विज हमने देख लिए। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक तो बनता है, और साथ ही साथ में इन क्वेश्चंस के आंसर आपने दिए, बहुत अच्छा लगा। और प्लीज़ ऐसे ही अपना प्यार मुझ पर बनाए रखिए और बने रहिए इस वीडियो में। Thank you.